प्रदर शेखरदाट शेहर भर में टैसत फैलाने वाले खुंकार सरियागिरों की एक और वारदाट घर में घुशके बुजुर्ग दंपत की लोहे की सरिया से हत्क्या कर दी और सारा सामान ले उड़े यह अपरादी बहुत ही शातिर हैं यह पहले से ही घरों पे नजर रखते हैं और उश्वक थमला करते हैं जब घर में कोई ना हो लेकिन अगर गल्ती से कोई इनके सामने पढ़ गया तो लोहे की सरिया से उसे मौत के घाट उजार देते हैं अब तो लोग अपने घरों में भी सुरक्षित नहीं हैं कोई भरोसा नहीं है यह कब किस के साथ क्या कर दें यह सरिया गैंग पपा यह क्या पपा क्या देखते रहते हो लोग पानी पीओ क्या पपा यह सब क्यों देखते रहते हो हां इतना टेंशन अच्छा नहीं है पपा आपके लिए यह सब मत देखो चलो इस सडियागिरों जिस तरह एक के बाद एक मातुम लोग की जान ले रहा है उससे सारा शहर डर के साहे में है देखते रहें समाचार इंडिया दीनू दर्वासा तुमने बंद किया था क्या अरे किया तो है कुछ भी बोलती रहती है भाई बत्ती बुझ गई है सब लुक्स हो गया होंगे चल नीचे क्या बचले बत्त बंद प्या किया लगले इंज। क्याल lease क्या प्याली कुछ घुक यह मुझे झाल Armand लगता है इधर कोई है मैं उतर जाता हूँ तुम लोग उतर देखो हाँ मुझे लगता है बाहर कोई है मैं देख किया आता हूँ अरे नहीं नहीं आप बाहर मत जाओ ऐसा करते हैं हम पुलिस को फोन करते हैं हाँ हाँ यह अच्छा इडिया है इसके पहले हो पुलिस को बिलाए इनको चांद सामागा डालते हैं हाँ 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 प्रेंस दर्डियो कर दोगने हुआ। वुझाईल वढ़तेया दिल선 है जाने है आटेया जाँ, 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 चले। चलो, केस सॉलब. खत्म हो गया सर्या गैंग. पंकच, यह डॉक्टर सालों की के बास ले जाू, जल्दी. देज सो प्लिज बनाई है सर्ट अर उनको बोलो जो जानना चाहते हैं अटाव इंको यह पार से एक एक को पकड़के ऐसा इंटर्वी दूंगा रहा भाग जाएंगे सो अरे लेकिन तुमें क्या हुआ है तुम इतने पजीने पैसे ने क्यों है है इसके विजेसे यह गड़ी की बच्चे से जो जो कए मयम्मूरी गड़ी नहीं है समार्ट वाचे स्मार्ट वाच अज़क्ल हो इसमार्ट वूच बहुत चल रहे डिक्कर й हा पूरी हा इवाट काम की चीज नही है बच्चीज पिछे ने कोई यह पूरे नाप के बताती है मेरा हाटबीट मेरा प्लैट प्रेशर एक एक कदम अरे यार कमाल है अरे लेकिन इसकी ज़रॉत क्या पढ़ गई तुमको यार फिट रहने के लिए अब CID के नौकरी में हरोज जिम तो नहीं जा सकते हैं तो इसकी मदद से मुझे पता चलता है क के कामों में मुझे कितना काम करना चाहिए फिट रहने के लिए अब दिखाता हो तुमको घर से यहां पर ऑफिस में तो घर से ऑफिस आने में मैं 3,743 कदम चल के आया हूं साथ सीडिया और इस पूरे सिलसिले में 200 कल रिस में जला दी या तो फिर एक गड़ी मुझे भी द और क्या तोड़णा है और या टोड़ना है यह गड़ी आख से दुड़ोगी तुने आए आया है तुम्हारी हट्टियों काके? जोबिस सवाल करूँगा मैं तुमसे उसके जवाब अच्छे बच्चों की थरह देना दोगे? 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 दोगे दोगे? देखो, देखो इन लोगों को तुम लोगों ने बाड़े बेरहेमी से, इनकी जान की है। मारा है ना तुम लोगों ने नBlज मारा यहूँ, are ना!! आप आप अप हम लोगों पर जूटे केस में क्यों पफा रहे हो, साफ? क्या का रहा? मैं तुम्हें जूटे केस में पफषा रहा हूँ? जूटे किस में फफ़तर हो मैं? साब, साब कसम से इन पीजों को हम लोगों ने मारा लिगिन इन दोनों को नहीं मारा और नहीं घर लुटे हैं साब जूट! अगर जूट हो लाना तो अभी के अभी लटखा दूगा तो तो तीनों को या! समझे! ये मिस्टर और मिस्टर नरेन हैं 24 अक्तोबर की रात को इनके घर में घुसे दे तुम लोग इने मारा और फिर उनका घर भी नूटा है ना? है ना? नहीं से तीन कुन की सजारे पासी और पाश कुन की भी अपाहिर सजा देता है रहा सार तो ये ज़ूट के ल insecure सर हम ही नरेन को हमें नहीं मारा है सर ये कूसे वह सकता ही? वही तरीका और वही हत्यार? तरीका जरूर वही है अगर हत्यार वही δεν 解 sicau ये भीजन ज़ूट के निशान Дवहीर का घून लोहे के सरीय से किया गया है बेशक दया खून तो लोहे के सरीय से ही किया गया अरे कमार अभी तो आप कह रहे थे अरे तुमने वेरी बात ज्ञान से सुनी कहा है अब सुन रहे ना अब पहले अबुजान लो छोड़ दे और जंदी बता दे बोसे सही है कि सारे के सारे खून ये तो लोहे के सरीये से ही गए हैं लेकिन नरेन और मिस्स नरेन का खून किसी और लोहे के सरीये से किया गए है इसका मतलब इसका मतलब ये है कि तेन खुछ उस लोहे के सरीय से किए गये जो आप लोगोंने बदमाशों से बरामत किया लेकिन मिस्टर नरैन और मिस्स बरैन का खुछ उस लोहे के सरीय से नहीं वो कैसे? बोस, उन दोनों के डैड बौडी менे जो घाव है उसमें जो लोहे के बार्टिकल्स मिले हैं वो इस बरामत किए गये सरीय से मैच नहीं होते हैं एक सर्या गैंग का केस और दूसरा उस गैंग का जो सर्या गैंग की नकल करते हैं खुन करने के लिए पुर्वी सर मिस्टर और मिस्टर नरेन के फाइल निकालो 25 अक्टूबर 2016 पुलिस की टीम मिस्टर और मिस्टर मिस्टर मेरेन के घर पाउचे आप कौन है? जी मैं हर्श हूँ, नरेन का बिजनस पात्मा सर, ये कौन है? सुनिल कुमार, मिस्टर नरेन के दोस्त अच्छा सर, मिस्टर मिस्टर नरेन की बेटी आरुशी और उसके पदी नहीं देखा तलाश को सबसे पहले और पुलिस को ख़बर की थी सर, पोस्ट मॉर्म रिपोर्ट की मुताबिक वार इतना तेज था कि दोनों के सर की हड़ी तूड़ गए और ब्रेन एमरेज से मिंटो में ही दोनों की मौत हो गए है को मिने? कौन हो सबता है जिसे मिस्टर नरेन के मौत से पाइदा होगा? सर, खुनी है तो बहुत चलाग, सरिया गैंकी नेकल करके खुद को बचाने की कोशिश कर रहा था हाँ सर, यह तो अच्छा हुआ कि हमने इस गिरो को पहले ही पकड़ लिया वरना कभी पता ही नहीं चलता कि यह कोई औरी केस है हाँ, एक काम करते हैं मिश्चराण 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 से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं सब की कुंडली निका दो कुनी को पता तो चले किस से पाला पुड़ा है शाद, यह अरूश है अपने मावाप की इस्क्लोटी हो लागी है तुम दोनों के मरने को सबस्यादा फाइदा अरूश ही इसके हजबन Sanjay का होने ओना था पूरे देर सो करोड का अरे यार भाई जराथ, तू खाना बंद करेंगा खाना बंद करेंगा, आराम से बोल, ओक्या है नवाप अरूश है अटान यह संजे तो खाते पिते खानदान गजा था जरूश है अर इसकी चुगेई आदने से रस्ते प्ला दे मतलब सास ससुच के मौत से यह रोडपती अब करोडपती बन गया है अधार देने वागे इसकी जान के पीछे पड़े में? तो सबसे पहले शक काग्रा शक किसी पी जाता है? सर आपके सारे क्रेडिट काड्ड डिकलाइन हो गए संजे, क्या है यह सब? तुमने अपने क्रेडिट काड्स की पेमिन नहीं की? टून भरिया रशी सब कुछ चल्दी ठीक हो जाएगा अब सब कुछ ठीक हो जाएगा अच्छा अरुशी और संजे चाहते थे प्रॉपर्टी दूसरा क्या चाहता था देखते हैं उसका क्या मोटेव है सर जिसे आप देख रहे हो न यह नरेन का पार्टनर हर्श है इन दोनों की बीच में एक दील होई थी और दील के मुताबिक दोनों में से किसी की अगर मोथ हो जाती है तो सारा का सारा बिजनेस दूसरे पार्टनर के नाम पर ट्रांसपोर हो जाएगा सर थैंक यू हमारी जिम के साथ अपनी कंपनी का टाइप करके आपने बहुत अच्छा फैसला लिया एक्चुली सर हम बहुत दिन से कोशिश कर रहे थे लेकिन मिस्टर नरेन तयारी नहीं थे नरेन ना तो इस कंपनी में है और ना इस उनिया में और आज के बाद सारी फैसे मैल भूँगा आपके जजबे को देखकर लगता नहीं कि आपकी कंपनी इतना लॉस में चल देखी लॉस में चल रही थी पर अब नहीं चलेगी लाल्ची लाल्ची है यह हर्श बिजनिस हत्याने के लिए यह खुन कर सकता है यह रहे सर्थ बिजनिस में फाइदे के लिए यह आदमी कुछ भी कर सकता है इन दोनां का तो पता चल गया सर्थ अब देखते हैं पूरवी का आद क्या लगा है हाई हमने वीकेंड के लिए रूम बुक किया था मेरा नाम सुनील कुमार है सर्थ यह सुनील और मिस्स नरेन यह सिर्फ दोस्त नहीं थे इनके रिष्टे को जादा ही गह रहे हैं दोनों सालों से अपने जीवन साथी को दोका दे रहे हैं वह यह तो कानी में एक नयम हो रागा से हाँ सर्थ लेकिन मिस्स नरेन ने सुनील से उस हाथसे से ठीक पहले सारे रिष्टे कहत्म कर दिये थे तो प्रहुम सुनील पर शक्यों कर रहा हैं क्योंकि सुनील मिस्स नरेन के इस फैसले से खुश नहीं था उसने मिस्स नरेन को मेसेजिस भी किये थे कि तुमने अच्छा नहीं किया तुम्हें इसके लिए पच्टाना होगा सुनो इंपोर्टन फों को अले में जरहाथ ता हाँ हाँ प्रीज करेए हेलो डारिंग कैसी हो देखो मैं तुम्हें जरा कुछ देर के बाद फोन करता हूं अरे मेरी बात तो सुनो अपमी पक्वास बंद करो और मेरी बात सुनो जब तक मैं तुम्हें फोन ना करो तुम मुझे फोन नहीं करोगी समझी तुम और मुझे उक्साओं मत वरना बहुत पश्ता होगी समझी सुनी ली बड़ी पहुंचे हुई चीज है ये सुनी ली अर हमारा तीसरा सस्पेक्ट यह है सर हमारे तीनों सस्पेक्ट लग जाओ इन तीनों के पीशे पता लगाओ कहां थी ये तीनों जिस वक्त मिस्चर और मिस्स नरेन का खून हुआ सर यह आरुशी अने गड़ पर ही थी सर हमने उसके फोन कॉल के लकेशन और डीटेल से पता किया है वो करीब तीन गंटे तक अने एक सेहली सुनेन से बात कर रही थी तीन गंटे तीन गंटे तक बात क्या करती है अव ये तो CID भी फता नहीं लगा सकती कम से कम मैं तो नहीं लगा सकता इसका मतलब है ये अरुशी क्लियर है अरुशी सेफ है और उसका पती ये संजय है वो तो घर पर ही था नहीं सर वो किसी स्पोर्ट बाग में पैठावा था पूरी रात हमने उसका वो क्रेट कार्ट डिटेल चेक किया और फोन लोकेशन भी तो बिर बच्चे दो लोग सुनील और हर्ष साथ हाँ ये बड़ी इंट्रेस्टिंग इंफॉर्मेशन है सर हर्ष का फोन थोड़ी देर के लिए उसी समय बंद हुआ जिस समय मिस्टर और मिस्टर मेरेन का फोन हुआ था प्रष का ही नहीं सुनील का भी फोन उसी समय उतनी देर के लिए बंद हुआ था तो उनों का फोन बंद था दोनों का बस तो बड़ पता लगाना पड़ेगा ये ज़िए नरेन की खून के वक्त सुनील और हर्ष कहा थे हरे कौन हो भाई हटो सामने से मुझे दूपका मजा लेना दो कौन हो भाई CID CID मिस्स और मिस्स नरेन के खून के सिलसिले में आप से कुछ बात कर दी है फिर उनका मड़ो तो वो सरीया गिरों ने किया था न? नहीं उन दोनों का खूनी कोई और ही है विसे मिस्स सुनील चौवीस अक्टोबर की रात करीब ग्यारा से बारा के बीच में आप कहा थे मैं? क्या? आपको लगता है की भी? मिसेस नरेन के साथ आपके खास संबन थाबित करते हैं सब सुनीए सुनीए सर प्लीज राइदा आपके बात कीजिए न? प्लीज सर मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूँगा लेकिन मेरी फैमिली को इसके बारे में कुछ पतानी चलना चाहिए कुछ पतानी चाहिए कुछ पतानी चाहिए सर शौबिस अक्टूबर की रात को मेरी वाइफ का बर्द्दे था हम लोग प्रिनर के लिए अपाल गए थे में बस फोड़ो रहाज भी मेरे फोन में ये देखे एक मिनटा ये देखे सर क्या हुआ माम आप ये सब हमसे क्यों पूछ रही है देखे गवराये ने ये बस नॉमल पूछता चाहिए अच्छा आप पता सकती है कि चौवीच ऑक्टूबर की रात को क्या आपके पती पुरे टाइम आपी के साथ थे देखा सर आपने अब आप ही वताईए मैं एक ही वक्त पर तो जो के कैसे हो सकता हूँ आपना था फोन कुझेर के लिए सुच ओफ क्यों कर दिया था सर क्यूंकि बहुत फोन कॉल्स आरथे मेरी वाइफ को वेश करने के लिए और मैं चाहा था कि सेरेब्रेशन बस हम तिनों के बीच में ही रहे उसरात और क्या क्या हुआ था? हम दोनों साथ में रेस्टरों गए और खाना खाया और फेकर वापिस चले गए माम्याम भूल गए पापा एक बार पीच में भार गए थे था और मैंसे कुस्ता हो गए थे अहां शायद उने कोई जरूरी काम आया था आई थेंग कोई फोन कॉल लेकिन फोन तो बंद था अच्छा ये सुनेल कितनी दिर में वापस आय थे? यही कुछ 20-20 मिनिट में पक्का नहीं बता सकती मैं टेंशन में थे पाबा टेंशन में थे? देखिए मैं कह रहा हूँ आपसे मैं पूरी राथ अपनी फैमिली के साथ ही था गलत तुम्हारी पतनिका कहने कि उस राथ तुम करीब 20-20 मिनिट के लिए कहीं चले गए थे और जब लोटे तो बहुत टेंशन में थे कहां गए थे तो अब आप कौन है वो सब छोड़ो पहले इनकी सवाल कह जवाब दो तेखिये मुझे पता नहीं इस बात को बहुत वक्त हो गया मुझे ढंक से याद नहीं पापा मेरी फैमिली वेरा इंतजार कर रही है आप लोगों के सवाल पूरे हो गई हो तो मैं जाओ ठीके जाओ जरुत पड़ी तो फिर ढूण लेंगे तुम्हें जी सर नरिन का घर उस रेस्टाउंट से आट मिनिट के दुरी पर है यह बीस-बाइस मिनिट में वहां जाकर खून करके आना इता मुश्किल नहीं है सबसे पहले हमें सर बीस-बाइस मिनिट के गुत्ति सुल जानी होगी अरे ध्यान से यह रॉड अगर मेरे सर पर लंग जाता तो मेरे जान चली जाती कमाल है अच्छा बहुत जनकारी है तुम्हें इस रॉड के बारें तो तुम्हें पूरा यकीन अगर यह रॉड किसी के सिर से तक्राएगा तो उसकी जान चली जाएगा यह तो किसी बच्चे को ही पता होगा लेकिन यह सब बेतों की सवाल अब मुझ से क्यों कर रहे है कौन है हम यहां आपसे मिफ्तर और बिसेस नरंग के खुन के बारे में पुष्टाश करने आए लेकिन उनकी खुन ही तो पकड़े गया ना ने सिफ सर्या गिरो पकड़ा गया है उनी अभी भी खुला गोम रहे है लेकिन यह सब सवाल मुझ से क्यों मैं क्यों मारूंगा उने वो तो केस सॉल होने के बात पता चल जाएगा आप यह बताएगे कि चोबीस अक्तुबर की रात क्यारा से बारा बज़े के बीच आपका फोन बंद क्यों था एक मिनिट एक मिट आप लोग को लगर है कि खोनी मैं हूँ देखें मुझे पहले अपनी वकील से बात करनी है पहले आप हमसे बात करिये उसके बाद जिससे चाहें बात करते रहिएगा समझें पॉन बंद क्यों था आपका मैं पिचर देख रहा था और पिचर देखते वक मुझे पसंदनेगी कोई मुझे डिस्टब करें कोई सबूत है आपके पास? हाँ इंटिनेट पे टिकेट वुक किये थे मैंने पुरी अपने क्रेड़ कार्ट से आप चाहिए तो चेक कर सकते है कौन से थेटर मैं फिल्म देख रहे था हाइफलाई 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 यह तो मिस्टर हर्श है हर शुक्रवार को फिल्म देखने आते है और यह 24 उक्टूबर के रात में भी इसने पूरी पिक्चर देखी थी कि नहीं सॉरी सर यह मुझे नहीं पता है सर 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 इस राद थीटर में मेरे आगे वाली सीट पे यही बैठे हुए पता को रोज दिन इंटरनेट से कितने लोगों ने टिकट गो किया था सब के नमबर निका लो किसीने किसीने तो देखा होगा उसको सर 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 फिल्म की शुरुआत में मेरे घर से मेरी माँ का फोन आ गया था इनकी तभीर ठीक नहीं थी तो मैंने उनसे बात करना और इस आदमीन इस बात को अंगामा कर दिया कि मैं सब को डिस्टरब कर रहा हूं लेकिन अजीब बात यह कि इंटर्वल के बाद वापस आया और मुझसे माफी माना अच्छा ठीक है नुम जा सकते हैं थेंक्यू वेरे बाई इसके हिसाब से तो हर्ष थेटर में था लेकिन इंटर्वल होता है बीस मिनट का सर नरिन का घर थेटर के पास मैं अगर कोई चाहे तो इतनी देर में कौन करके वापस आ सकता है सर सर सुनिल की बीवी जोती ने जो हमें काया था वो सही था सुनिल उन्हें छोड़कर बीस बाईस मिनट के लिए अपने गाड़ी लेकर कहीं बाहर गया था ये रहे पारकिंग लॉट के फूटिज कि इसका मतलब ही कि ए ये कुनी इन दोनों में से कोई एक है और शीयन तुनील और कौन कौन हो सकता है अवीजी तर्थ इन दोनो नामों में से एक एक चुनलो अर्श, सुनील ठीक है, अब तुम दोनों वही पर जाओगे जहां पर कतल के वक्त ये दोनों मौजुद थे और वही करोगे जो इन दोनों ने किया होगा अब कुछी पलों के लिए अब जी तुम हर्श बनोगे और दया तुम सुनील अब आने वाले कुछ पल ही आमें बताएंगे कि मिश्चर और मिसेस नरीन का खुली इन दोनों में से कौन है सुनील या हर्श आद या हाँ से अभी मैं ठीक उसी टेबल पर बैटा हूँ जिस टेबल पर सुनील अपने परिवार के साथ उस राद बैठा था जिस टेबल भाएंगे अभी मैं याँ से ठीक उसी टाइम पर निकलूंगा इस टाम पर सुनील का मभाई स्विच्ट ओफ आख राद या अभीजीद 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 हाँ सर्थ या रेडी अए सर्थ मैं रेडी हून सर्थ इंट्रवल ओने वाले कर दो.. तो.. मेरे इनस से रिखल रहो अबी.. ठीके फेल्ट बसाव लागुद.. पूर भी सुर्ण अब शॉर्ण कि ऐ निम्हाट न थे.. अबी जी तूम.. तरिकर ताम स्टार्ट उर्ट.. थाँ झाल झाल पुर्वी पुर्वी देखो, सब कुछ बिल्कुल वैसे के वैसा ही सेट करो सब परणीचार परणीचार सब कुछ अभी जीद आता ही होगा आई अचाप सब करो पुर्वी व कि राल परणीचार व्योंoo प्रेख बाट रटने जिल unto घमने तरफ बाट शुटने लाटी जिल रहा प्राइब पाटी जल जाई जिल शुटने-जिल और दोगज अफब कर लिवसरमा करें में। कर ला क्धिस्ति में। कर दो फ्र दुट कि अर्षब एंद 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 कर दोय खोको कि ढहां इसकी कि अर्षपनी आए जातकी कि अबस्किर प्रफ़ांब कि आएसे कि अर्षांद नहीं एंद समय कि अर्षपनी घर्षपन आए. अब क्या करें सर? दोनों को लगबग एक ही जितना टाइम लगा? शक तो अभी भी दोनों पर यह सो हमसे कुछ तो बूर हो रही है, कुछ तो बूर हो रही है समझ मैंने आता क्या? अभजेत तुमने सब ताम तेईस मिनिट में किया और देह तुमने बाइस होने कोई कहा सर सर फिर तो आपके पैरों में बहुत दर्द हो रहा होगा है रहे नहीं नहीं आप जर साड़क में भागेगा तो किछेगा तो अजी परसे स्मार्ट वाच के हिसाब से हमें करीब 14,000 कदम भागाओं तुमारा कितना वागा साड़े आठ हजार कदम चलाओ मैं जर और काड़ी में तूगया था सर मुझे भी ऐसा स्मार्ट वाच चाहिए जो सब कुछ नोट करता है जिससे कुछ भी नहीं चिपता क्या का तुम्हें नहीं सर वह कुछ नहीं क्या का तुम्हें स्मार्ट वाच से कुछ भी ने चुपता स्मार्ट वाच से कुछ भी ने चुपता मगर हमसे एक बात चुपी है एक बात चुपी है हमसे क्या सर? अभिशीत तुम और पंकच चोरी करोगे क्यार वाच से कुछ वाच से कप्टा झाल वाच हुंष वाच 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 आस यह अज़ आपने टॉवेल बन्गायाता है ना आपका टॉवेल पुर्वी ज़्दी से ज़्दी से इस पार्च वाउच का सारा डेटर ले लो अरे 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 अरी पंकच को इतना टाइम क्यो लग रहा है ज़्दी ज़्दी करो प्लीज मैं चोरी करते हो पकड़ा जाना नी चाहता हूँ एक मिनिट स्थर्व से पार्च करते हैं I'm sorry, I'm sorry. अच्छा भी सिकारण, अच्छा, थेक, थेक. अभी तो महर वाद या था तुने. सर, मैं CID में ही अच्छा हूँ. यह सब चूरी ओरी मत करवाईये मुझसे. सर, चौरी सक्तोबर के तारी इंफोमिशन गी. तो यह बात है. तो यह बात है. अभी जी, इद्धया. चलो. बहुत है. फिल्म दिखाता हो सब को. लेट गो. यह बात्राएव यह बात्राओढ़् самое मुझस आएभ. यह सब क्या है? आप लोग मेरा पीछा क्यों कर रहे हूं? मैंने का! यह सब क्या मज़ाख है? नहीं, बिल्कुल मज़ाख नहीं हमने सोचा क्योंने तुम्हारे साथ एक फिल्म भी देख लें और फड़े गपे भी लड़ाएं? लेकिन मुझे ना पिक्चर देखनी है ना गपे लड़ानी है मुझे क्यों बुलाएं आप है? वो इसलिए सुनील यह की हमें लगता है कि मिस्चर और मिस्स नरेम के खून में तुम दोनों का हाथ है मिस्चर सुनील तुमने हमें अब तक यह नहीं बताया कि 24 अप्टोबर की रात को 22 मिनिट के लिए कहां गाया गोगे दिए? कैसे बतायगा? मामला जो गल्फेंट का था जिसने इनकी बीवी बच्चों के साथ उसे देख लिया था उसी रेस्टोरेंट में जहां पर वो मौझूद थी तो भाई साब उसको मनाने के लिए 22 मिनिट के लिए गया थे क्यों ठीक कह रहा हूँ ना? मिस्चर सुनील हमने तुमारा फोन रेकॉर्ड चेक किया तो पता चल गया था कि उस रात उसी रेस्टोरेंट में उसी समय एक नंबर और मवजूद था और जब हम उस नंबर से मिले तो वह आपकी कल्फेंट निकली सारा मामला साफ हो गया तो पिर इसका मतलब साफ है अभी जी कि मिस्चर और मिसस नरेन का कून सुनील ने नहीं किया अब बच्टा है हर्ष हर्ष तुम मिस्चर और मिसस नरेन को मार सकते हो क्योंकि उनकी मौट से सबसे ज्यादा सबसे बड़ा फाइदा तुमें हुआ उनका इतना बड़ा बिजनिस फोकट में मिल गया तुमें देखो आपको कुछ गलस है लिए अब सिर्फ इतना बताओ फिल्म के इंटरवल में तुमने क्या किया लेकि मैंने आपके आफिसर को पहले ही बताया था अब ये बात तो आपकी समझ में आई की नहीं नहीं तक करके बताएंगे तो अचा रहेगा करके दिखाओगे एक कॉल कॉफी देना प्लीज पिर इसके बाद में वाश्रूम गया तो बचलिए आप लोग अंदर नहीं आएंगे नहीं हमारा हो चुका है तुम जाओ हो गया सब कुछ अरिफार दयार अभजीद बिलकुल तुमारे जैसा स्मार्ट वाच क्या वात है यह देखो यह तो कुछ भी नहीं चुपाता है में दिया है तुमारा हार्ट रेट अभी का 88 है तो फिर सौ कदम चलकर सिवन कैलरीज कर्च कर चुके हो लेकिन 24 अक्टबर के रात को तुमारा वाच कुछ अलग ही रेकॉर्ड बता रहा था पुर्वी तरह बताओ तो रेकॉर्ड हो सर कतल की रात इंटेवल से पहले इनके दिल के धरकन 88 थी ठीक है लेकिन इंटेवल के बाद बढ़कर इनकी दिल के धरकन 170 हो गए ओम यानि की इंटेवल के दौरान यानि की पाईस मिनिट में इन्होंने हजार कैलरीज कर्चे यह कैसे हो सकता है एक हजार कैलरी सिर्फ कॉफी लेके वाश्रूम इस्तिमाल करने में एक हजार कैलरी बनो गया कहीं ऐसा तो नहीं कि उस दिन मतलब 24 अक्टोबर को तुमने ये कॉफी और ये वाश्रूम इस्तिमाल किया मिस्टर मिस्स नरेन के घर का और वो भी पैदन क्योंकि कार तो तुम्हारी यहीं पे थी बाग बाग के गए फोन किया और बाग बाग के बापा साके फिर्म देखने लगे लालश ने मुझे मचपूर किया नरेन की जान लेने के लिए फ्रिडी चलिए सर हाँ मेरे ममी पापा के कातिल को पकड़वाकर आपने मेरे उपर बहुत बड़ा इसान किया है अरे नहीं नहीं कोई इसान नहीं किया ड्यूटी है हमारी अब देखो खुशी से रहो और अपना खयाल रखना जरूरत पड़े तो कभी भी याद करना हाँ चाह, गुड़ लख थेंक यू सार अरे चलो फिल्म लेगी अभी भी देखने के लिए क्या बाते सर आपने भी ये स्मार्ट वाच ले लिया हाँ तुम लोगों के जैसा सोच रहों कल से सुबह पांच बजे जॉगिंग करने जाओंगा हाँ तुम लोग मुझे सुबह आकर पिक अप करना है सब लोग हाँ स्मार्ण मझे चाल ये सन्मार्ण